C S executive new syllabus की बुक मेरे पास है और इस बुक्स के लिए बहुत सारे मेरे पास एफ ए क्यू आए थे। पहले बता दूं कि ये बुक्स जो है वो मेरी नहीं है और मेरे को इसके बारे में पूरी जानकारी तो है ही, तो मैं पूरी जानकारी आपको देता रहूँगा, साथ ही साथ मैं unboxing भी करता रहूँगा। तो पहले जानकारी ये देनी है आपको कि cs executive की बुक कितने दिन में आती है। तो देखिए, ये डिपेंड करता है कि आप किस एरिया में रहते हैं। अगर आप मेट्रोपॉलिटन सिटीज़ में रहते हैं तो शायद ये जल्दी मिल जाए, लेकिन बहुत सारे लोगों को मेट्रो एरियाज़ में भी, मेट्रो सिटीज़ में भी बहुत देरी से बुक्स मिलती है। उसका रीज़न ये है कि बहुत सारे स्टूडेंट्स जो होते हैं वो C S double E T यानी कि C S executive entrance test जो होता है वो बहुत जल्दी पास आउट करते हैं और बहुत, अ, जो क्वांटिटीज़ होती है, जो नंबर ऑफ स्टूडेंट्स होते हैं वो बहुत ज़्यादा होते हैं। उसको बुक पब्लिश करने में, जो कि डिस्पैच करने में, पार्सल करने में बहुत ज़्यादा टाइम लगता है। तो इस, अ, जो इतने ज़्यादा नंबर ऑफ स्टूडेंट्स हो गए हैं उसके चलते ये बुक्स बहुत देरी से आती हैं। और आप कंप्लेंट भी कर सकते हैं, वो आपको बिल्कुल डेट बता भी देंगे कि आपकी बुक, अ, फलाना डेट तक आ जाएगी। तो अगर आप कंप्लेंट करते हैं तो आपको बुक्स का एकदम एग्जैक्ट जो मंथ है वो पता चल जाएगा। देखिए, टैक्स लॉज की बुक है, काफ़ी अच्छी बुक है। इसमें इनकम टैक्स और जीएसटी जो है आपका वो दोनों इंक्लूडेड है इस बुक के अंदर। इसके बाद हम दूसरी बुक निकालेंगे और ये सबके syllabus के नाम मुझे बिल्कुल पता है। ये है फाइनेंशियल एंड स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट, ठीक है, इसको एफ, एफ एस एम कहते हैं लोग सारे, ठीक है। इसके बाद जो तीसरी बुक आ रही है ये है economic business and commercial laws, ये भी काफ़ी अच्छी बुक है इसके अंदर। इसके बाद जो बहुत इंपॉर्टेंट बुक है उसका नाम है यहाँ पे setting up of business entity and closure, तो ये भी काफ़ी अच्छी बुक है और बहुत इंटरेस्टिंग बुक है। आपको बिजनेस एंटिटीज़ कैसे स्टैब्लिश करनी है इसके बारे में आपको पता चलेगा इसके अंदर। इसके बाद कंपनी, कंपनी लॉ है, कंपनी लॉ काफ़ी इसकी मोटी किताब है जो कि आपको जाहिर सी बात है कि थॉरली पढ़नी है। इसके अमेंडमेंट भी पढ़ के जाना, वो भी बहुत सारे एग्जाम्स में आते हैं, ठीक है। और कंपनी सेक्रेटरी बनने वाले तो वो तो पढ़नी चाहिए। देखिए ये है securities laws and capital markets, ये भी काफ़ी अच्छी बुक है, बहुत लोगों का इंटरेस्ट होता है इसमें, लेकिन थोड़ी टफ भी है। लेकिन जाहिर सी बात है जिनका इंटरेस्ट होता है वो टफनेस उसको दिखती नहीं और वो बहुत ही आसानी से इसको ओवरकम कर लेते हैं। देखिए ये है कॉर्पोरेट एंड मैनेजमेंट अकाउंटिंग, इसमें थोड़ा बेसिक अकाउंटिंग से लेके थोड़ा advance accounting, management accounting, corporate accounting दोनों है। और कॉस्ट अकाउंट अलग है, कॉर्पोरेट अकाउंट अलग होता है। तो यहाँ पे देखिए जे आई जी एल की बुक है ये, jurisprudence interpretation and business laws, ठीक है, जनरल लॉज सॉरी। और ये बुक्स खाली हो चुकी है और काफ़ी भारी बुक्स थी ये। और मैं एक एक करके आपको दिखाता हूँ कि कौन कौन सी बुक है इसके अंदर दोबारा से। और मतलब इतनी भारी बुक्स मैंने आज तक नहीं देखी कि इतनी भारी बुक पढ़नी पड़ती है। जे आई जी एल की हो गई, ये कॉर्पोरेट मैनेजमेंट अकाउंटिंग की हो गई, सिक्योरिटी लॉज की हो गई, ये इतनी सारी बुक्स इसमें आती हैं। और ये सारी बुक्स आप, जाहिर सी बात आपको पूरी जानकारी होगी ही कि दो ग्रुप में डिवाइडेड है, दो मॉड्यूल्स होते हैं इसके अंदर, आप दोनों मॉड्यूल दे सकते हैं साथ में। और अगर आपने बाद में सेशन किया है तो आप सिर्फ एक मॉड्यूल दे सकते हैं। ये सब चीज़ें इसमें रहती हैं। कोई सवाल हो आपका cs executive से रिलेटेड तो आप पूछ सकते हैं, मैं ज़रूर आपको रिप्लाई करूंगा नीचे कमेंट बॉक्स में। और यहाँ तक वीडियो देखिए तो भाई वीडियो को लाइक करे बिना मत जाइएगा। और यहाँ तक वीडियो देखने का आपका बहुत बहुत धन्यवाद।